Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy's YouTube channel. तो fluid mechanics के लेक्चर्स को आगे बढ़ाते हैं बच्चों। NEET 2022, 23 और क्लास 11th के स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत ज्यादा यूजफुल सीरीज चल रही है fluid mechanics की, और इसमें आज हमारा तीसरा लेक्चर है जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं पास्कल लॉ और उसकी एप्लीकेशंस। इस पूरी सीरीज के दौरान आप जीत सकते हो प्यारी प्यारी बुक NEET प्रिपरेशन के लिए, जैसे NEET guide, NEET champion, master the NCERT. अगर आपको ये बुक्स चाहिए तो fluid mechanics के अंडर जितने भी वीडियोस अपलोड हो रहे हैं आप उन पे कमेंट करके बता सकते हो। इन्हीं वीडियोस में से तीन वीडियोस रैंडमली पिक किए जाएंगे और उनमें तीन स्टूडेंट सेलेक्ट करके उनको ये बुक्स दे दी जाएंगी। तो शुरू करते हैं बच्चों, Pascal's law. पास्कल लॉ क्या कहता है? पास्कल लॉ ये कहता है कि अगर एक क्लोज्ड चैम्बर हो, उसमें एक आइडियल फ्लूइड हो। आइडियल फ्लूइड की बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती हैं, बट आप सिर्फ इतना समझ लो, यहां पर हमारा आइडियल फ्लूइड से मतलब है इनकम्प्रेसिबल लिक्विड। एक क्लोज चैम्बर है, बंद चैम्बर है, उसमें एक इनकम्प्रेसिबल लिक्विड है। अगर आप उस बंद चैम्बर में कहीं पर भी एक तरफ प्रेशर बढ़ाओगे तो हर तरफ बराबर बढ़ेगा, यह कहता है Pascal's law. फॉर एग्जाम्पल, आपके पास एक बैलून है, एक गुब्बारा है, पानी वाला गुब्बारा ना, होली आने वाली है आप तो पानी वाला गुब्बारा आप उसमें फुलाओगे तो उसमें जरा करके देखना, अभी मैं बताता हूं आपको याद आ जाएगा। आपने एक गुब्बारे में पानी भरा और ऊपर से गांठ उसमें लगा दी, फिर आपको पता लगा यार उसमें तो छोटा सा छेद है, तो टप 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 करके पानी टपक रहा है। अगर आप उस गुब्बारे को कहीं से भी दबाओ, कहीं से भी, तो छेद से पानी के निकलने की जो इंटेंसिटी है, जो स्पीड है, वो बढ़ जाएगी। आप कहीं से भी दबाओ चाहे, इसका मतलब है कहीं पर भी प्रेशर बढ़ाओ तो हर जगह बढ़ता है, वो छेद कहीं पर भी हो और दो छेद हो, दोनों में से पानी की स्पीड बढ़ जाएगी, यानी कि कहीं से भी आप दबाओ, यानी आपने कहीं पर भी प्रेशर बढ़ाया हर जगह बढ़ गया। तो यही कहता है Pascal's law. इसका रीजन बहुत सिंपल सा है। जैसे अगर हम देखें कि ये हमारे पास एक क्लोज्ड चैम्बर है, है ना, ये क्लोज्ड चैम्बर है और इसमें सपोज एक लिक्विड भरा हुआ है और यहां पर एक पिस्टन लगा हुआ, ठीक है। अब इसमें लिक्विड भरा हुआ है। अब आप जानते हो कि प्रेशर डिफरेंस दो पॉइंट्स के बीच में जिनमें वर्टिकल डिस्टेंस है h, प्रेशर डिफरेंस होता है h रो जी। जैसे एक पॉइंट तो मैं यही ले लेता हूं जो ठीक पिस्टन के नीचे है ए, और एक पॉइंट मैं यहां पे ले लेता हूं बी। इन दोनों के बीच में डिस्टेंस है h, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस है h और इसकी डेंसिटी है रो। तो pressure difference PB minus PA, आपको पढ़ाया जा चुका है कि PB माइनस PA क्या होगा, एच रो जी। ये प्रेशर डिफरेंस होगा एच रो जी।
एच फिक्स कर लें अगर हम कि हम हाइट नहीं चेंज कर रहे हैं इन दोनों पॉइंट्स के बीच की, है ना, और डेंसिटी तो चेंज कर नहीं सकते, जी भी चेंज नहीं कर सकते, और लिक्विड इनकम्प्रेसिबल है, दबेगा नहीं। तो अगर आपने यहां पर प्रेशर बढ़ा दिया, अगर आपने यहां पे प्रेशर बढ़ा दिया, अब इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो प्रेशर का डिफरेंस है वो तो फिक्स रहेगा। मान लो ये डिफरेंस है 10 एटीएम, मान लो ये डिफरेंस है 10 एटीएम, तो इसने तो 10 ही रहना है ना। तो अगर आपने यहां प्रेशर बढ़ा के, सपोज यहां पे पहले प्रेशर था 12 एटीएम और यहां पे क्योंकि इनके बीच में डिफरेंस कितना बताया मैंने 10, तो यहां 12 है तो यहां पे कितना होगा 22 एटीएम। और आपने यहां प्रेशर बढ़ा के सपोज 14 कर दिया, तो भैया प्रेशर डिफरेंस तो कांस्टेंट है ना। अब ये दब तो रहा नहीं है लिक्विड, तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच का जो वर्टिकल डिस्टेंस एच है वो तो चेंज हुआ नहीं है, एच सेम रहा, रो सेम रहा, जी सेम रहा, तो प्रेशर डिफरेंस भी सेम रहेगा। तो अगर आपने इसको 14 कर दिया तो इस भाई साहब को भी तो 24 होना पड़ेगा ताकि डिफरेंस दोनों का 10 रहे। So that is Pascal's law, है ना, क्योंकि लिक्विड दब नहीं रहा है तो वर्टिकल पॉइंट्स के बीच में जो प्रेशर डिफरेंस है वो कांस्टेंट रहेगा, तो अगर एक पॉइंट पे बढ़ाओगे तो सब पे बढ़ेगा। So that is Pascal's law, ठीक है, आप इसको याद रखो। तो इसमें मैथमेटिक्स क्या है, इसमें मैथमेटिक्स आएगा, एक बहुत इंपॉर्टेंट इसकी एप्लीकेशन है which is called hydraulic lift. Hydraulic lift क्या है? Hydraulic lift use होती है हैवी सामान को लिफ्ट करने के लिए इंडस्ट्रीज वगैरह में। Hydraulic lift, hydraulic lift की जो working है वो पास्कल लॉ पे बेस्ड है और बहुत सिंपल सी working है। Hydraulic lift में क्या होता है, hydraulic lift में दो चैम्बर्स होते हैं, एक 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 बड़ा सा चैम्बर है, सॉरी ये बड़ा सा चैम्बर है, चैम्बर मतलब एक क्लोज्ड चैम्बर जिसमें कि एक लिक्विड हम डाल देंगे और इसमें दो ओपनिंग्स हैं, एक बड़ी ओपनिंग है एक छोटी ओपनिंग है, ठीक है। इन दोनों ओपनिंग्स पे पिस्टन्स लगे हुए हैं, इन दोनों ओपनिंग्स पे पिस्टन्स लगे हुए हैं और इसके अंदर ये हमने डाल दिया एक आइडियल लिक्विड यानी इनकम्प्रेसिबल लिक्विड जो दबता नहीं है, क्योंकि अगर दबेगा तो प्रेशर ट्रांसमिट नहीं हो पाएगा ना, अगर ये दबी जाता तो इसका प्रेशर यहां ट्रांसमिट ना हो पाता, तो इसलिए एक एक तरफ से प्रेशर अगर आपने लगाया है तो वो प्रेशर दूसरी तरफ पहुंचे उसके लिए लिक्विड का आइडियल होना जरूरी है, यानी उसका ना दबना जरूरी है। सो यहां पर आपने जो भी ऑब्जेक्ट लिफ्ट करना है, जिसको उठाना है, hydraulic lift नाम से देखो ये हैवी चीजों को उठाने के लिए यूज होती है। तो यहां पर हमारे पास एक चैम्बर है जिसमें दो ओपनिंग्स हैं, एक बड़ी है एक छोटी है। जो भी आपने हैवी चीज उठानी है उसको आपने रखना है बड़ी वाली ओपनिंग पे। जैसे मुझे ये कार उठानी है, ठीक है, बड़ी वाली ओपनिंग का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है मान लो वो कैपिटल ए है, छोटी वाली ओपनिंग का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है मान लो स्मॉल ए है। आपने यहां पे फोर्स लगाई स्मॉल एफ, वो फोर्स ट्रांसमिट हुई। अब ये लिक्विड देखो, कोई ऐसे रॉकेट साइंस नहीं है इसमें, बहुत सिंपल सी बात है, फिफ्थ के स्टूडेंट को भी समझाई जा सकती है। आपने यहाँ पे फोर्स लगाई, अब ये लिक्विड दब तो रहा नहीं है, तो अगर इस फोर्स से पिस्टन नीचे चला गया, मान लो ये एल वन पिस्टन नीचे चला गया, तो ये दबता तो है नहीं लिक्विड, तो ये इसको धक्का मारेगा तो ये ऊपर आएगा। जितना वॉल्यूम यहां से लिक्विड का नीचे गया उतना वॉल्यूम यहां से लिक्विड का ऊपर आएगा, तो ये उठ जाएगा, है ना। ये सपोज एल टू ऊपर आ गया, जिससे एक यहां पर जो इसको फोर्स मिली एफ मिली, है ना, उससे ये L2 ऊपर आ गया। तो हम ये निकाल सकते हैं कि ये एफ कितना होगा। पास्कल लॉ ये कहता है कि भैया जितना प्रेशर यहां बढ़ाओगे उतना ही यहां बढ़ जाएगा। यहां पे प्रेशर मैंने कितना बढ़ा दिया, फोर्स मैंने एफ लगाई, एरिया यहां पे था ऑलरेडी ए, तो कितना प्रेशर मैंने यहां पे बढ़ा दिया, इतना। यहां पे फोर्स एफ लगी, इसका एरिया कैपिटल ए है, तो यहां पर जो बढ़ा है वो ये है, तो दोनों तरफ जो प्रेशर बढ़ा है वो बराबर होना चाहिए। जैसे यहां दो एटमॉस्फेयर बढ़ा था तो यहां भी दो एटमॉस्फेयर बढ़ा, तो दोनों तरफ जो प्रेशर बढ़ा है वो बराबर होना चाहिए, ठीक है। सो एफ कितना आएगा यहां से, कैपिटल एफ, कैपिटल एफ आएगा capital A by small A into small F, and since this capital A is much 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 greater than small A, ये वाला एरिया जो है हमने इससे बहुत बड़ा रखा है, देयरफॉर ये जो कैपिटल एफ है ये ये इससे बहुत बड़ा हो गया, so this capital F is much greater than small F. तो हमने यहां पे थोड़ी सी फोर्स लगाई, यहां पर ये बहुत ज्यादा फोर्स हो गई। मान लो मान लो ये वाला एरिया जो है इससे हंड्रेड टाइम्स ज्यादा है, तो अगर आपने ये फोर्स लगाई है दस न्यूटन, अगर आपने ये दस न्यूटन की फोर्स लगाई है तो जितने टाइम्स एरिया ज्यादा है ये फोर्स उतने टाइम्स बढ़ जाएगी। तो अगर आपने यहां दस न्यूटन की फोर्स लगाई है तो हंड्रेड टाइम्स एरिया ज्यादा है, तो टेन इंटू हंड्रेड ये वाली फोर्स आपको थाउजेंड न्यूटन की मिलेगी, और थाउजेंड न्यूटन से हैवी बॉडी को लिफ्ट किया जा सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हमें तो सिर्फ दस न्यूटन की फोर्स लगानी पड़ी ना। तो ये है आपका hydraulic lift और इसकी वर्किंग। अब मान लेते हैं ये L2 ऊपर गया है, तो <clears throat> कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अगर मैं अप्लाई करूं तो यहां पे F फोर्स से L1 डिस्टेंस हुआ, तो F इंटू एल वन मैं यहां पे लगाऊं, और यहां पे कैपिटल F फोर्स से L2 डिस्टेंस मूव हुआ, वर्क होता ना फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, तो यहां कितना वर्क हुआ इतना, यहां कितना वर्क होगा इतना, by conservation of energy, work तो डिफरेंट नहीं हो सकता। And since F is much greater than small f, तो L2 is much much smaller than L1। ये दोनों का प्रोडक्ट बराबर है, ये इससे बहुत ज्यादा है तो ये इससे बहुत कम होगा।
तो क्या होगा, ये बहुत ज्यादा नीचे गया है, ये बहुत थोड़ा सा ऊपर आएगा। ऑब्वियसली जितना वॉल्यूम यहां से लिक्विड का नीचे गया है उतना ही वॉल्यूम यहां से लिक्विड का ऊपर आएगा। तो अगर इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कम है, इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ज्यादा है, तो उतना ही वॉल्यूम लिक्विड का यहां बहुत ज्यादा लेंथ में आएगा, यहां कम लेंथ में आएगा, तो इसको बहुत ज्यादा दबाओगे थोड़ा सा ऊपर जाएगा। जादू नहीं हो रहा है कोई, बच्चे समझते हैं कैसे मैजिक हो गया, इसको दबाया ऊपर आ गया। वो बहुत ज्यादा नीचे गया, ये बहुत ज्यादा नीचे गया है, बहुत थोड़ा सा ऊपर आएगा। अरे ये तार आज मेरे पैरों में क्यों अटक रही, ठीक है, समझ में आई बात? ओके, सो <coughs> क्वेश्चन इसमें ऐसा ही पूछा जा सकता है। यहां पर एरिया डायरेक्ट ना देकर पिस्टन का रेडियस दिया हो सकता है। ये सिलेंड्रिकल मान लो ना आप, ये सिलेंड्रिकल मान लो तो इसका रेडियस दिया हो सकता है। मान लो एक क्वेश्चन हम बना लेते हैं इसमें ऐसा सही है ना, कि जो छोटे वाले का जो रेडियस है वो मान लो दिया हुआ है सेवन सेंटीमीटर और सिलेंड्रिकल ये पिस्टन है। बड़े वाले का रेडियस आर टू, बड़े वाले का इधर वाले का जो रेडियस है, चलो छोटे वाले को स्मॉल are लिख लेते हैं, बड़े वाले को कैपिटल आर लिख लेते हैं। बड़े वाले का दिया हुआ है मान लो ट्वेंटी एट सेंटीमीटर, रेडियस इससे चार गुना ज्यादा हो गया तो एरिया सोलह गुना ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि एरिया हो गया पाई आर स्क्वायर, है ना। और इसमें बोला है कि यहां पर हमने फोर्स लगाई टेन न्यूटन की, है ना, यहां पे हमने जो फोर्स लगाई है वो टेन न्यूटन की फोर्स लगाई, तो बताओ वो फोर्स वहां पर कितना बन के निकलेगी, और अगर ये दस सेंटीमीटर नीचे गया है तो वो कितना ऊपर जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन हमको करने पड़ सकते हैं, ठीक है। तो कर लेते हैं जरा, एफ बाय ए सीधा वैल्यूज में डाल देता हूं, है ना। F, F is what, F is ten, ten by pi R square equal to F by pi twenty eight का स्क्वायर। पाई से पाई कट गया तो फोर्स कितनी आ गई, ट्वेंटी एट का स्क्वायर यानी twenty eight into twenty eight by seven into seven into ten, तो ये चार इंटू चार सोलह, वन सिक्सटी न्यूटन। तो ये फोर्स कितनी आ गई, वन सिक्सटी न्यूटन। अच्छा, अगर ये टेन सेंटीमीटर, देखो मैंने कन्वर्ट नहीं किया क्योंकि सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट नहीं किया ना, यहां से टेन की पावर माइनस टू से ये कट ही जाना था, तो कन्वर्ट करने का कोई फायदा नहीं है। अच्छा, अब क्या बोल रहा है कि अगर ये दस, दस सेंटीमीटर नीचे गया है, ये दस सेंटीमीटर नीचे गया तो कितना वर्क हुआ होगा यहाँ पे, F one into L one, मतलब small F into L one और capital F into L two, ये वर्क बराबर है। तो ये वाली फोर्स हमारी थी टेन, ये टेन सेंटीमीटर नीचे गया, इसको भी कन्वर्ट नहीं कर रहे क्योंकि वो भी सेंटीमीटर में आ जाएगा, one sixty into L two, so L two is hundred by one sixty which gives five by eight, है ना।
फाइव बाई एट, तो zero point six two five centimetre. देखो कितना कम, बिकॉज उसका एरिया बहुत ज्यादा है तो उसका जो डिस्टेंस मूव्ड है वो बहुत कम है। ये 10 सेंटीमीटर नीचे गया है और वो सिर्फ 0.0625 सेंटीमीटर ऊपर आया है। समझ में आई बात आपको? तो ये Pascal's law है और ये इसकी एप्लीकेशन है। तो प्रेशर का कॉन्सेप्ट खत्म कर दिया है। अभी तक जितना भी पढ़ाया है तीनों लेक्चर्स में प्रेशर के बारे में, उन सब कॉन्सेप्ट से रिलेटेड अगर आपको क्वेश्चंस करने हैं तो वर्कशीट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, उसको डाउनलोड करके क्वेश्चंस कर लो। कहीं पर कोई डाउट आए तो कमेंट सेक्शन में मेरे से शेयर कर देना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी बेस्ट।